1.4.3 विकास का सिध्धान Theory of Evolution गहन अध्यन, कई जीओं के अवलोकन एवं कई प्रमान जुटाने के पशाथ डार्विन और वेलिस मिलकर इस नतीज़े पर पहुचे की पहला, जीवों में विवित्ता पाई जाती है जिसके कारण उनके जीने की शम्ता में भी थोड़े बहुत अंतर पाये जाते है कोई कम जीता है, तो कोई जादा किसी की कम संताने होती है, तो किसी की जादा जिनकी जीने की शम्ता जादा होती है, वही परिवेश में ढलकर जीते है और उनकी एक नई प्रजाती दिखाई देती है दुसरा, विश्व में प्रजातियों की रचना एक जटके में नहीं बल्कि पहले से मौजूत प्रजातियों से होती है तिसरा, विवित जीवों की उत्पत्ति एक समान पुर्वज से हुई है इसलिए विकास की प्रक्रिया को एक शाकित पेड़ के रूप में दर्शाया जा सकता है चौथा, किसी भी जगे की जनसंख्या में पाय जाने वाले जीवों में विभिन्नताय होती है इनने से कुछ विभिन्नताय ही एक पीड़ी से दूसरी पीड़ी में जाती है पाच्वा, हर प्राणे विशेश का अस्तित्व बनाय रखने के लिए उनमें कुछ खास विभिन्नताय होती है एक प्रजाती में यह विभिन्नताय एक पेड़ी से दूसरी पेड़ी तक पहुँचती है तो धीरे धीरे संतान पीड़ी जनक पीड़ी से भिन्न होती रहती है और एक नई प्रजाती का रूप ले लिती है प्रजातियों का विकास पीड़ी दर पीड़ी पहुचने वाली ऐसी कुछ विभिनताओं से होता है और किसी परिस्तिती में ये लाबदायक सिद्ध होती है छटवा लाबदायक विभिनताओं वाली विवित प्रजातिया किसी आवास में पनपने लगती है और समय के साथ इन प्रजातियों की आबादी में विद्धी होती रहती है जो पहले से उपस्तिक प्रजातियों की आबादी को प्रभावित करता है उस आवास में जीनने के लिए जादा सक्षम प्रजातियों के आबादी अन्य प्रजातियों के आबादी का स्थान नेले रखती है इस प्रकार प्रजातियों के आबादी में क्रमशह बदला होता है जिससे जीवों का विकास चलता रहता है क्या डाइनासोर का विलुप्ति करण किसी सक्षम प्रजाती के विकास के करण हुआ है इस संदर में आपकी क्या राय है क्या आप जानते हैं जै विकास के सिध्धान्त एवं उसे प्रतिपादित करने का विवरण डार्विन द्वारा लिखित पुस्तक ये पुस्तक के एक रमशह सन 1869 और सन 1889 में छपी थी हम जानते हैं कि एक्सिलरेशन में चीता फरारी को भी मात दे सकते हैं पर चीताओं के लिए इतना तेज भागना क्यों आवशक है चीताओं का एक प्राक्रितिक हैबिटाट अफ्रीका में सवाना के घास के मैदान है जहां पर शेर और लकड बगगे भी पाए जाते हैं ये दोनों जानवर शिकार के लिए चीता से प्रतिसपर्धा करते हैं कभी-कभी ये जानवर भोजन के लिए चीता को मारने का प्रयाज भी करते हैं। अपना बचाव करने के लिए चीता को अपने शिकार और शिकारी दोनों से तेज होना होगा। लचीली स्पाइन और लंबे पैर चीता को तेज दोड़ने के लिए एक परफेक्ट आकरिती और बनावट प्रदान करते हैं. एक ही प्रजाती के अंदर कुछ चीता दूसरे चीताओं से तेज दोड़ते हैं. इन दोनों चीताओं में कौन सा चीता भोजन की रेस में चीतेग प्रकृती में सब जीव सर्वाइवल के लिए संसाधनों के लिए प्रतिसपर्धा करते हैं. एक ही स्पीसी के अंदर प्रतिसपर्धा से ही नए जीव विकसित होते हैं. कॉम्पिटिशन और सर्वाइवल और फिटेस की थियोरी को नैचुरल सिलेक्शन की थियोरी भी कहते ये थियरी डार्विन ने अपनी पुस्तक Origin of Species में 1859 में प्रपोज की थी। डार्विन ने ये देखा कि एक ही स्पीसी में जीवों में बहुत अधिक विभिन्नताएं होती हैं। आतावरण के साथ ठीक प्रकार से समायोजित नहीं है, वो फ्रजनन और सर्वाइव नहीं कर पातें। ये कम समायोजित गुण धीरे-धीरे किसी भी आबादी में से गायब हो जाएंगे। हुई कि गुण एक पीडी से दूसरी पीडी में जीन्स के माध्यम से ट्रांसफर होते हैं। बिमारियों के इलाज के विशे में नैचुरल सिलेक्शन मनुश्यों पर सीधा प्रभाव डालती है। 1928 में एंटिबाइटिक पेनिसिलीन की डिसकावरी हुई इसने बिमारियों के इलाज में काफी मदद की और जल्दी ही बड़े पैमाने पर इसका प्रयोग होने लगा। बग्ज्ञानिकों ने नैचुरल सिलेक्शन की त्योरी को सिलेक्शन ओफ फेवरेबल जीन्स से एकस्प्लेइन किया। लेकिन कुछ सालों में पाया गया कि कुछ बैक्टीरिया ऐसे थे जिन पर पेनिसिलीन का प्रभाव खत्म हो गया था। इन बैक्टीरिया ने पैनिसिलीन के प्रति प्रतिरोधक शमता विक्सित कर ली थी। इन्हें फिल्टर बैक्टीरिया कहा गया और इन पर पैनिसिलीन का कोई प्रभाव ना होता था। अंततह बीस्वी शताबदी में ऐसे बैक्टीरिया की पॉपुलेशन विक्सित होने लगी जिन पर पैनिसिलीन का कोई प्रभाव ही न पढ़ता था। आज कर डॉक्टर एंटिबायोटिक का प्रयोग कम करते हैं और इन्फेक्शन का इलाज करने के लिए नए तरीके खोज रहे हैं। इस वीडियो में हमने ये सीखा कि वेरियेशन की वज़े से एक ही स्पीसीज के जीवों में विभिन्नताएं होती हैं और इन विभिन्नताओं की वज़े से कुछ जीवों के सर्वाइवल की संभावना अधिक होती हैं। ये जीव अपने गुणों को अपनी अगली पीडियों को ट्रांसफर करने में सक्षम होते हैं। हमने ये भी सीखा कि कुछ बैक्टीरिया पैनेसिलीन के प्रती प्रतिरोधक शमता विकसित कर लेते हैं और इससे डॉक्टरों को इलाज करने में काफी कठिनाई होती हैं। ये अडाप्टेशन और नाचुरल सिलेक्शन का उधारण है।